हाय फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आप सबका फिर से एक बार हमारे डार्क सीक्रेट चैनल में। फ्रेंड्स आप सभी की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि स्किन व्हाइटनिंग के लिए कुछ रेमेडी बताइए। तो आप ही के रिक्वेस्ट के ऊपर ये वीडियो मैं बना रही हूँ, क्योंकि विंटर सीज़न शुरू हो गया है और इस सीज़न में हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई और काली पड़ जाती है। स्किन के ऊपर का ग्लो भी कहीं खो जाता है और स्किन हमारी बेजान और डल दिखाई देती है। तो खोई हुई चमक वापस लाने के लिए और अपने स्किन को फिर से गोरा और जवान बनाने के लिए ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। ये सिर्फ़ आपके स्किन को निखार नहीं देती, बल्कि आपके चेहरे से डार्क स्पॉट्स, डार्क सर्कल्स, चेहरे से झुर्रियाँ और फाइन लाइंस को भी दूर करती है, जिससे आपका चेहरा बहुत ही बेदाग और खूबसूरत हो जाता है। तो आपको इसे कैसे बनाना है फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो या फिर पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू के नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी, आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको सबसे पहले एक क्लीन बाउल लेना है और जिसमें आपको ऐड करना है फ्रेंड्स एक चम्मच कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। दूसरी चीज आपको यहाँ पे लेनी है फ्रेंड्स वो है रॉ मिल्क यानी कि कच्चा दूध। यहाँ पे आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको उबला हुआ दूध नहीं लेना है, आपको यहाँ पे कच्चे दूध का ही इस्तेमाल करना है। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच कच्चा दूध ले रही हूँ। फिर आपको इसमें ऐड करनी है एक विटामिन ई कैप्सूल। और अब आपको इसमें सबसे आखिरी और इम्पोर्टेंट चीज ऐड करनी है, वो है एक चुटकी टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी। और अब आपको फ्रेंड्स इन सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिला लेना है। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छी तरीके से मिला लिया है। और अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका इस्तेमाल कब और कैसे करना है। आपको इसे रात को सोते समय अपने चेहरे के ऊपर लगा लेना है। ये देखिए इस तरीके से। इस तरीके से आपको अपने पूरे चेहरे के ऊपर अच्छी तरीके से इसे लगा लेना है। इसको लगाते ही आपके चेहरे के ऊपर एकदम से शाइन आ जाएगी। अगर आपकी स्किन ड्राई हो गई है या फिर डल दिखाई देती है, अगर आपके स्किन के ऊपर झुर्रियाँ है तो वो भी इससे दूर हो जाएगी और आपका चेहरा एकदम जवान दिखने लगेगा। फ्रेंड्स मैंने इसमें कोकोनट ऑयल को इस्तेमाल किया है। कोकोनट ऑयल सिर्फ आपके चेहरे के रंग को निखारता नहीं, बल्कि आपके चेहरे से बढ़ती उम्र के साथ साथ आने वाली झुर्रियाँ और फाइन लाइंस को भी दूर करता है। आपके स्किन को फिर से गोरा और जवान बनाता है। हल्दी में स्किन व्हाइटनिंग और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, जो आपके चेहरे को निखार देने के साथ साथ आपके चेहरे से पिंपल्स और पिंपल्स के कारण आने वाले जो भी दाग धब्बे हैं, उनको रिमूव करती है। इसमें मैंने कच्चे दूध को इस्तेमाल किया है, जो आपके चेहरे से दाग धब्बों को दूर करता है और आपके चेहरे को गोरा और मुलायम बनाता है। विटामिन ई कैप्सूल के फ़ायदे तो आप जानते ही आपके स्किन के लिए कितने ज़्यादा है। ये आपके स्किन से डार्क सर्कल्स को हटाता है, चेहरे से झुर्रियों को दूर करता है और आपके चेहरे को फिर से गोरा और जवान बनाता है। तो पाँच मिनट तक अपने चेहरे की अच्छी तरीके से मसाज करने के बाद आपको इसे ओवरनाइट अपने चेहरे के ऊपर ऐसे ही छोड़ देना है और दूसरे दिन आपको इसे किसी भी माइल्ड फेस वॉश से अपने चेहरे को वॉश कर लेना है। और दूसरे दिन सुबह आप देख पाएँगे फ्रेंड्स, आपके चेहरे के ऊपर इतना अच्छा निखार और ग्लो आपको दिखने को मिलेगा। और आपकी स्किन अगर डल और ड्राई हो चुकी है तो वो फिर से तरोताजा और जवान दिखने लगेगी। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है फ्रेंड्स, आपको इसे डेली ट्राई करना है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, इसके इस्तेमाल से आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा गोरा, मुलायम और जवान दिखने लगेगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे सीक्रेट्स मैं आपके लिए हमेशा लाती रहती हूँ जो आपसे मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, मैं अब आपसे मिलूँगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नए सीक्रेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए।